इस हफ़्ते दुनिया की सबसे पहली और पुरानी अंडरग्राउंड रेलवे सर्विस को 160 साल पूरे हो गए हैं। इसे आप लंदन ट्यूब के नाम से जानते हैं। इसकी सालगिरह के मौके पर लंदन के मेयर और ट्रांसपोर्ट कमिश्नर ने ट्यूब नेटवर्क के कुछ कर्मचारियों से बात की। और जानकारी बीबीसी संवाददाता लक्ष्मी गोपाल की इस रिपोर्ट में।
160वीं सालगिरह पर तोहफा। लंदन अंडरग्राउंड रेलवे की सालगिरह पर ये स्पेशल साइन यहाँ लगाया गया। लंदन ट्यूब की शुरुआत 10 जनवरी अठारह को हुई थी। तब से ही लंदन मेट्रो इस शहर की अहम पहचान बनी हुई है। डग जेज लगभग छह दशकों से लंदन ट्यूब से जुड़े हैं।
I've been working on London Underground for 57 years.
क्या आपको अपने काम का पहला दिन याद है?
<laughs> Yes, I do. It was arriving at Acton Works
मैं पश्चिमी लंदन के इलाके एक्टन में पहुँचा था। मैंने तब स्कूल ख़त्म ही किया था। हमें हमारे सीनियर चिल्ला चिल्ला कर समझा रहे थे कि काम कैसे करना है। तो हम नए लोगों के साथ कुछ ऐसा बर्ताव किया जाता था।
to us, because that's how, that's how you were treated then.
ब्रितानी समाज में हो रहे बदलावों से लंदन मेट्रो भी अछूती नहीं रही। जॉन सॉन्डर्स ने साल 1986 में यहाँ काम करना शुरू किया। विक्टोरिया लाइन की वो पहली महिला ड्राइवर बनी।
The first day I walked into the depot,
मैं पहले दिन जब काम पर आई तो डिपो मैनेजर से पूछा कि लेडीज वॉशरूम कहाँ है। वो मेरे सवाल से अचकचा गए, क्योंकि जब उन्होंने इसे बनाया था तो सोचा भी नहीं था कि कोई महिला ड्राइवर होगी। तो विक्टोरिया लाइन में महिला ट्रेन ड्राइवरों के लिए कोई टॉयलेट ही नहीं था।
female train operators on the Victoria line.
Paddington से फेरिंगटन तक पहली लंदन मेट्रो यात्रा से लेकर आज के विशाल मेट्रो नेटवर्क तक लंदन मेट्रो ट्रांसपोर्ट के साधन से ज़्यादा लंदन हेरिटेज की पहचान बन गई है।